मानली जे स्टार्ट अप शुरू करते हैं और उसमें लॉस हो जाता है क्योंकि बहुत सारे स्टार्ट अप जो देश में शुरू हुए हैं तक्रीबन 10-15% ही ऐसे स्टार्ट अप है जो सकसे जुतने रहे हैं या फिर वो बहुती बधाली की कगार पर हैं उस वक्त अगर कोई सपोर्ट चाहता है या उस समय अगर कोई दिक्कत होती है क्या उसके लिए भी कोई प्लयान सरकार ने तयार किया है कि हमने स्टार्ट अप का पूरा स्टेडी किया और स्टार्ट अइसे लोगों दोरा इस स्टेज में जाके बनाए जा रहे हैं जब उनके उपर किसी नौकरी करने का अर्निंग करने का बहुत प्रशर रहता है इसलिए हमने इसको 11th and 12th से सुरू किया कि अगर आप फेल भी ह होते हैं तो भी हर विए रएडी हम सरकार कि तरफ से इन्वेस्टमेंट कि दे रहे हैं और बच्चें को कह रहे हैं क्या अफना आइडिया लेकर ससक्सां सोब कर दिखाए और अगर फेल में होते हैं तो फेलियर सिख यो zor rhymes के बढ़ीं अगर 12 के बाद कोई बच्चा आप पाते हैं कि उसके इंदर वो स्किल है कि वो स्टार्ट अप शुरू कर सके वो शुरू भी करता है खुदा नाखास्ता पांचे साल बाद नहीं चलता उसका स्टार्ट अप तो क्या आगे की हाईर एजुकेशन में दिक्कत नहीं होगी नहीं हाईर एजुकेशन तो मेरे ख्याल से वो पांचे साल में पूरी कर चुका होगा हम इसलिए उसको हाईर एजुकेशन में एड्मिशन भी दिला रहे हैं जो इसके प्रमिस्ट के बाद भी शायर आप कह रहे हैं अगर मैंने सही सुना था और BBA में के दौरान भी उसके पास इन्वेस्टर रहेगा उनिवस्टी लेवल पर उसके इन्वेशन सेंटर रहेगा उसको बिजनिस कोचिंग होती रहेगी साथ साथ वो अपनी DTU या NSUT या IGDTUW या IP इनिवस्टी जैसी प्रिमियम उनिवस्टी से कॉलिजिस से वो अप आई वाले 10 साल में किसी इसका या इस जैसी किसी बड़ी कंपनी का सीयो होगा बड़ी कंपनी का प्रमोटर होगा इसलिए मैंने आप से कहा कि हम यह मान के चल रहे हैं कि आज से 10 साल बाद जो सफलतम कंपनियां होंगी देश की उनके सीयो आज की तारिक में हमारे स्कूलों हमारे teachers हैं, उनको पिछले 4-5 साल में हमने train किया है, हमारे principals हैं, जिनको हमने IAM से special trainings दिलवाई है, school चलाने के लिए और इस तरह की education के लिए, साथ-साथ में जो young entrepreneurs हैं, जो CEOs हैं, current CEOs हैं, current promoters हैं, young entrepreneurs हैं, हमने उनको भी embed किया है, साथ-साथ जो DTU या NSUT जैसी बड़ी-बड़ universities हैं, यहां पर जो बच्चे MBA की पढ़ाई कर रहे हैं, वो भी इनको business coach के रूप में काम कर रहे हैं, ठीक है सर, यह बहुत अच्छा program है और जाहिर तोर पर बच्चों के skill से बढ़ेगी, कुरोना के लिए सर मैं पूछूँ, क्या ताहिया आ रहे हैं दिल्ली सरकार की? कुरोना देखे, अब एक नए variant की दस्तक हुई है दुनिया में, तो हमने उसको एक बहुत बड़े red alert के रूप में लिया है, और हमने अपनी सारी agencies को फिर से सतर्क कर दिया है कि आपको जो तयारियां पहले से हम कर रहे थे, बड़े पहमाने पर वो फिर से कहीं उसमें कोई दिलाई ना हो, और उपर से जो भी medical experts, देश को जो एडवाइस दे रहे हैं, बारसरकार के जो medical advisors है, experts है, उनकी जो भी सलाह होगी है, उसके हिसाब से protocol को आगे बढ़ाते चले जाएंगे. Sir, double dose की क्या स्थती है दिल्ली में? Double dose अभी तक मैं आपको, if you give me one second, मैं आपको latest status आपका बता सकता हूँ. One second, मेरे पास आज, पैस्ट्राम का, 86,000,000 लोगों को double dose लग चुकी है, और 1,37,000,000 लोगों को single dose लग चुकी है, तो ये काफी satisfactory है, अभी हमने अपने जो vaccination की team से उनको भी alert किया है, कि जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी और maximum लोगों को, जिनका time पूरा होता जा रहा है, अभी कुछ double dose के साथ time period भी important है, तो जैसे जैसे time पूरा होता जा रहा है, कोई भी आदमी SNA बचे जिसका time पूरा हो गया है, और उसको अभी double dose नहीं लगी है, लक्ष सर कुछ तैकिया है कि इतने महीन या एक महीने, दो महीने में दिलिवासी पूरे double dose ले चुके होंगे? हमारा target है कि हमारे पास में कुल जो target है हमारा, वो डेड़ करोड लोगों को double vaccinate करने का है, तो कम से कम हम 50 लाख डोज इस महीने अगर हमको उतने नमबर में available भी होती रहेंगी, तो निश्चित रूप से हमारा पूरा target है कि हम 50 लाख लोगों को vaccinate कर सकें, जिसमें अब करीब तेरे लाख लोग हमारे डेड़ करोड़ के target में रह गए हैं सिंगल डोज के लिए और बाकी सब double dose के लिए हैं, तो जितना push हो सकता है हम इसको double dose के लिए कर रहे हैं.